Hello friends, welcome to siva study. Friends, evs ncert notes का अगला भाग है ये, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। और ये नोट्स आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए देख लेते हैं। गाजी खान पाकिस्तान में है। नेक्स्ट टॉपिक है, पहले के लोग गोबर मिट्टी लेप इसलिए करते थे कि गोबर मिलाने से मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता। नेक्स्ट टॉपिक है, लकड़ी के छत को दीमक से बचाने के लिए उसमें नीम तथा कीकर की लकड़ियाँ बिछाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है, वेलानिका गांव कर्नाटक में है। नेक्स्ट टॉपिक है, गिजू भाई गुजरात के थे, इन्होंने बच्चों के लिए कई कहानियाँ लिखी। नेक्स्ट टॉपिक है, इंडियन रॉबिन कील चिड़ी पक्षी अपने अंडे सड़क के किनारे देती है। नेक्स्ट टॉपिक है, कोयल कौवा के घोंसला में अपना अंडा पालती है। नेक्स्ट टॉपिक है, पक्षी घोंसला अंडे देने के लिए बनाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है, फख्ता कैक्टस के कांटों व मेहंदी के पेड़ में घोंसला बनाता है। नेक्स्ट टॉपिक है, गौरैया व कबूतर पुराने घरों में अपना घोंसला बनाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है, बसंत गौरी पेड़ के तने में अपना घोंसला बनाता है। नेक्स्ट टॉपिक है, शक्कर खेरा डाली से लटकता घर बनाता है। नेक्स्ट टॉपिक है, दर्जिन चिड़िया पत्ते सीकर अपना घर बनाती है। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स, बीबर नर पक्षी अपने घोंसले बनाती है, मादा जो है उन घोंसलों को पसंद करके अंडे देती है। नेक्स्ट टॉपिक है, नालमंडा आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट टॉपिक है, होलगुड़ी कर्नाटक में है। होलगुड़ी में बच्चों के पंचायत को भीमा संघ कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है, बरगद की जो शाखाएं होती हैं वह जड़ें हैं। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स, रेगिस्तानी ओक का पेड़ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इसकी जड़ें जमीन में तीन गुना लंबाई तक गई है। यहाँ के लोग पतली पाइप से इससे पानी निकालते हैं। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है, भेला घर बांस से बनता है। नेक्स्ट टॉपिक है, बिहू त्योहार चावल की फसल आने पर असम में मनाया जाता है चौदह से पंद्रह जनवरी को। कब मनाया जाता है? चौदह से पंद्रह जनवरी को। नेक्स्ट टॉपिक है, मुख्तारपुर गांव आंध्र प्रदेश के पोचमपल्ली कस्बे में था, अब तेलंगाना राज्य में है। नेक्स्ट टॉपिक है, इनका व्यवसाय कारपेट, खिलौने, इतर आदि का था। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड, यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अबू धाबी की मुद्रा दिरहम है।
नेक्स्ट टॉपिक है चिट्टप्पन चाचा को मलयालम में बोलते हैं और चाचा चाची को बुजम्मा। नेक्स्ट टॉपिक है केरल में केला, नारियल, जैकफ्रूट, पपेट, पपीता, बीटल नट पाए जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड तेजपत्ता, इलायची, काली मिर्च केरल में पाए जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड अबू धाबी से खजूर सर्वाधिक पाए जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म भारतीय नौसेना में डॉक्टर हैं। वहीदा प्रिज्म क्या है? तो भारतीय नौसेना में डॉक्टर। नेक्स्ट टॉपिक है वहीदा प्रिज्म थानमंडी गांव से हैं। ये पहली महिला हैं जिन्होंने परेड का नेतृत्व किया है। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड तिब्बतन भाषा लद्दाख में बोली जाती है, इसे भूती कहते हैं। भूती भाषा में माँ को अम्मा ले व पिता को अब्बा ले बोलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है लद्दाख को ठंडा रेगिस्तान कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है चींटियाँ गंध छोड़ जाती हैं और पीछे से उनको दूसरी चींटी पहचानती है, वह रास्ता पता लगाती है। नेक्स्ट टॉपिक है रेशम का कीड़ा भी अपनी मादा को गांव गांव से पहचानता है। नेक्स्ट टॉपिक है कुछ पक्षी और जानवर अलग अलग परिस्थिति में विभिन्न आवाज़ें निकालते हैं, जैसे खुशी भय के समय, जैसे लंगूर, बाघ, चील आदि। नेक्स्ट टॉपिक है पृथ्वी तल पर 180 यमनोत्तर रेखा प्रधान यमनोत्तर रेखा है। नेक्स्ट टॉपिक है friend gulf of Mannar Tamil Nadu में है। नेक्स्ट टॉपिक है छिपकली एक सीजन में सोती है। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स गाय चार घंटे सोती है, सांप अठारह घंटे सोता है, जिराफ दो घंटे सोते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है स्लाथ। स्लाथ एक पेड़ पर पाँच वर्ष रहता है, उस पेड़ की पत्ती खाता है या चालीस साल जीता है। पूरे जीवन काल में यह आठ पेड़ों पर अपना समय बिताता है। नेक्स्ट टॉपिक है बाघ रात में छः गुना तेज देख देखता है। नेक्स्ट टॉपिक है बाघ के कान चारों दिशा में घूम सकते हैं, बाघ की दहाड़ सुनाई देती है। चीता की जान खतरे में है। नेक्स्ट टॉपिक है हाथी दांत के लिए मारा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है गैंडा सिंह के लिए मारा जाता है। चील मगरमच्छ सांप त्वचा के लिए मारे जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है कस्तूरी मृग खुशबू के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड नाग गुफन दीवारों का एक डिजाइन है जिसका प्रयोग सौराष्ट्र, गुजरात और दक्षिण में प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है भारत में नाग करैत दुबैया उकाई पाए जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स सांप के दो खोखले दांत व्यक्ति के शरीर में जाते हैं और सीरम दवा भी सांप के जहर से बनता है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पेट में पाया जाने वाला पाचक रस एसिड अम्लीय होता है। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स उड़ीसा के कालाहांडी जिले में सबसे अधिक भारत में चावल की खेती होती है, फिर भी लोग गरीब हैं। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड अत्रिपुरम आंध्र प्रदेश में है।
और इम्पोर्टेंट टॉपिक है घटपर्णी पौधा, कीटों का शिकार करता है। यह ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय में। बेल्ट्रो जाति मेस्ट्रल ने खोजा 1448 में। बेल्ट्रो बीजों के छोटे छोटे हुक से बना है। साउथ अमेरिका से निम्न बीज आए, हरा मिर्च, टमाटर, आलू, मूंगफली, अमरूद साउथ अफ्रीका से आए। नेक्स्ट टॉपिक है यूरोप से आए बीज हैं बंद गोभी व मटर। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड, भिंडी कॉफ़ी बीन्स अमेरिका से आए हैं। सोयाबीन चीन से आया है। घड़सी सर तालाबों का समूह था जो जैसलमेर के राजा घड़सी ने बनवाया था। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स, बारिश से झीलें भरने की खुशी उत्तराखंड में मनाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है मृत सागर में 300 ग्राम नमक प्रति लीटर पाया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है डांडी गुजरात में है और डांडी यात्रा 1930 में अहमदाबाद से डांडी तक हुआ था। नेक्स्ट टॉपिक है मलेरिया दवा सिनकोना की छाल से बनाई जाती है। नेक्स्ट टॉपिक है आयरन गुड़ आंवला हरी पत्तेदार सब्जियों में पाई जाती है। नेक्स्ट टॉपिक है मलेरिया का मच्छर एनाफ्लीज मादा मच्छर है जो भूरे रंग का होता है। मच्छर के पेट में पहली बार रोनाल्ड रोस ने झांका था। लीडर के गुण पूरे ग्रुप में आगे बढ़ने की, आगे बढ़ने पर ही आगे बढ़ना, जो चल ना सक, जो चल ना पाए उसे हाथ पकड़ के चढ़ाना, बीमार रहने पर देखभाल करना और खाने पीने का इंतजाम करना, ये सब लीडर के गुण होते हैं। माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाली विश्व की पांचवी और भारत की पहली महिला बछेंद्री पाल हैं। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड, बारह वर्ष की आयु में बछेंद्री पाल चार हजार ऊंचाई चढ़ी थी। नेक्स्ट टॉपिक है बछेंद्री पाल नकुरी गांव जो उत्तराखंड में है, उन्नीस सौ चौरासी में इन्हें एवरेस्ट पर चढ़ने के लिए चुना गया था। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड, तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी को एक बजकर सात मिनट पर दिन में एवरेस्ट फतह किया था बछेंद्री पाल ने। नेक्स्ट टॉपिक है एवरेस्ट की ऊंचाई नवासी सौ मीटर है। नेक्स्ट टॉपिक है नेपाल में एवरेस्ट का नाम सागर माथा है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बछेंद्री पाल तिरालीस मिनट तक एवरेस्ट पर रहीं। नेक्स्ट टॉपिक है अंतरिक्ष में गुरुत्वाकर्षण शून्य रहता है इसलिए चीज़ें तैरती रहती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है सर्वाधिक भीड़ वाला शहर मुंबई है। नेक्स्ट टॉपिक है दिल्ली मुंबई से दूर है चौदह सौ किलोमीटर। मुंबई से दिल्ली आने के लिए महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान से गुजरना पड़ता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कश्मीर का ठंडा रेगिस्तान लद्दाख है। नेक्स्ट टॉपिक है लद्दाख के घर लकड़ी व पत्थर के होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है लद्दाख की विशेषता बर्फ ढके पहाड़, ठंडा रेत और पेड़ों की कमी होती है यहाँ पे, समतल सूखे रेगिस्तान, बारिश कम होती है। नेक्स्ट टॉपिक है यहाँ पर ठंड से बचने के लिए लकड़ी का घर बनते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स, चांगथांग पाँच हज़ार मीटर की ऊंचाई पर है। नेक्स्ट टॉपिक है लद्दाख मैदानी सुनसान इलाका है, यहाँ ऑक्सीजन की ऑक्सीजन की कमी है। नेक्स्ट टॉपिक है चांगपा प्रजाति के पाँच हज़ार लोग हैं। नेक्स्ट टॉपिक है पंजाब चांगपा भेड़ लकड़ी सॉरी भेड़ बकरी पालते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है पश्मीना साल बनाने में एक व्यक्ति को लगभग 250 घंटे लग जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है श्रीनगर का हाउस बोट ढोंगा बोट की तरह होते हैं, ये डल झील तथा झेलम नदी में पाए जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है कश्मीर की हर गली में एक बेकरी होती है और यहाँ के लोग घर पर भोजन नहीं बनाते बल्कि बेकरी बेकरी से खरीदते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है कच्छ भुज और अहमदाबाद में 26 जनवरी 2001 में आया। नेक्स्ट टॉपिक है कच्छ क्षेत्र गुजरात में है। नेक्स्ट टॉपिक है दिल की धड़कन स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है भीमराव अंबेडकर महाराष्ट्र के गोरा गांव से थे। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड नाग पांडा और अफसाना मसूरी बास्केटबॉल मुंबई में है। नेक्स्ट टॉपिक है Victoria terminal railway station Mumbai में है। नेक्स्ट टॉपिक है सोलापुर मुंबई में है। नेक्स्ट टॉपिक है बच्चू खाना ग्राउंड मुंबई में है। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स, घड़े को उल्टा लटका कर उधवाई पकाते हैं, बाजरे की रोटी मक्खन दही से खाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है क्रोटोन पौधे मुरझाते हैं तो किसान समझ जाते हैं कि पौधों को पानी चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है कुडुक झारखंड में एक समुदाय है। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड, एक टीन बीज को जितनी ज़मीन हो उसे एक एक टीन ज़मीन कहते हैं। सूर्यमणि गर्ल्स स्टार हैं। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स और इम्पोर्टेंट टॉपिक है झूम की खेती। यह एक ऐसी खेती है जो फसल को काटने के बाद ज़मीन की उर्वरता के लिए कई वर्ष खाली छोड़ते हैं और झाड़ उगे तो काटकर जला देते हैं। ज़मीन को उपजाऊ बनाते हैं। खेती बोने के लिए ज़मीन को जोतते नहीं, हल्का हल्का खोद देते हैं। झूम की खेती मिजोरम में होती है। मिजोरम का प्रमुख फसल चावल है। मिजोरम में बांस का बर्तन होता है। चेराव नाच मिजोरम में होता है। सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। ग्रेगर मेंडल का जन्म ऑस्ट्रेलिया के एक गरीब परिवार में हुआ था और इन्होंने मटर का प्रयोग किया था आनुवंशिकता की खोज के लिए। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और E V S N C R T notes के मैंने दो पार्ट्स बनाए हैं और पहले पार्ट्स का लिंक मैं इस वीडियो में दे दूंगी, अगर आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो देख लीजिएगा। Ctet देने से पहले ये आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो थैंक यू फ्रेंड्स.